हेलो फ्रेंट्स गुट मॉर्निंग एब्रिवन वेलकम टो एजुकेशना लुइंग लेट्स फ्लाइविट सक्सेस आज है 5th जैनुवरे 2021 जो भी मोस्ट इन्परेन करेंड अफेर्स बन सकते हैं 5th जैनुवरे 2021 के आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे मैं हूं सुजित आपको श्वागत करता हूं इस एजुकेशना लुइंग यूट्यूब चैनल में ओके और इडिस बेरी मॉच हेलपर पर ओल्ल कॉम्रेटिव एग्जामिनेशन सो ट्राइट वास्ट सेशन तील एंड फॉर बेटर नौलेज और प्रिपेरेशन और दोस्वास्ट पिजिए एजुकेशना लुइंग मॉस्ट सब्सक्राइब चैनल फॉर अपकमिंग अप्डेट्स ओके लेट्स प्रोशेट देखिए यह उमरा प्रिवेस ट्रेक के कुश्चिन था और हमको पहले आंसर करना है उमरा पहला कुश्चिन था हूँ हैस्पीन एपंड़ एच चेर्मेन की रूप में किसे नियुक्त किया गया है सेरका अप्रिवेशन है Steel Authority of India एंड़ करेट एंसर अपसंदी शों अमन्डल somma मन्डल को अभी सेल के चर्मेन के रूप में नियुक्त किया गया है कि हमरा सेकेंड कुशिन था हूइस कांफ़ विद् इमेन इंजिनियर आवरmpfen इनट correct answer here is option B ही होगा भीके यादफ होगा ओके देखिए the former chairman and CEO of railway board of railway board बीनोत कुमार यादफ has been conferred with the prestigious imminent engineer award for the year 2020 ओके देखिए भीके यादफ ये railway board के CEO and chairman थे अभी अभी ये 1st January से सुनित सर्मा टेक अबर दा चार्च as the chairman and CEO of railway board भीके यादफ को succeed करके अभी सुनित सर्मा ने ये चार्च टेक अबर किया है पर ये जो मिनियन इंजिनियर आवार है इस भीके यादफ को मिला है ओके आई होप यू गॉप यू गॉर्ट अलसो नाव शोप्रशित तोड़ेस फस्ट कुस्ट्र देखते हैं आज के पहले कुस्ट्र देखिए वर्ड ब्रेली डे अवजञट प्रय्त देखिए फिफ्ट जंवरी टर्ल baik हैं आप्सट्रнал डै अच्ट ओम एच्टिक वर्छव देखिए फिफ्ट जंवरी एक मारा और समावार आवर्ड मृडrisk अप्सट्र आप्सट्र करेंग्ञट के ब्रेल ज़ते टेखिए जो लेटर होता है, दा इंवेंटर ऑप दा लेटर ब्रेल, लुइस ब्रेल को याद करने के लिए, उचका उनके बार्थ अनभरसरी पे, ये डे मनाये जाता है, वाल्ड ब्रेल डी, डाइंवेंटर ऑफ दा ब्रेल, अव्दिश ब्रेल, ओके, I hope you got the answer now next question question number 2 who is signed with Indian Navy for initial supply of laser dazzlers who is signed Indian Navy के साथ किसने अभी ये sign किया है कि supply करने के लिए laser dazzlers को answer होगा यहां हमारा BEL option B is correct here BEL है निवच पे BEL का abbreviation क्या है भारत Electronics Limited भारत Electronics Limited ओके दाइंडिया निवच आभी हैंड a contract contract with the भारत Electronics Limited to produce light amplification by stimulated emission of the radiation dazzlers laser dazzlers इन साथम इन आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं हैं इमेज laser dazzlers को ओके next question इंडिया बिकाइम co-chair of APAP till which year इंडिया अभी co-chair करेगा APAP को till कौन से year तक यह जो APAP इसका abbreviation है Asia Protected Area Partnership Asia Protected Area Partnership इंडिया आज़ पेसर कौन से year पहज़े India कोच्यार केगा यह जो Asia Protected Area Partnership miyorum next question इंडिया के 67th Grand Master एक कुछ इस वेरी वेरी इन्पोर्टेंट है ओके इंडिया के 67th Grand Master के रुप में किसे किसने यह टैटिल जीता है 67 Grand Master कौन है लियन Mendoza का is the correct answer here. option A is correct here. Lian Mendoza का is the correct answer. okay अब देख सकते हैं या इमेज Lian Mendoza के the Gowas he belongs to Gowas Gowas 14 years old Lian Mendoza has become India's 67th Chess Grandmaster by winning the third and the final norm at a tournament in Italy. okay प्रिखे हिए इंड का 67th Grandmaster नहमे लिएन में दून का एक ब्लंबर्क बिलियोनर्स इंडेक्स 2021 जारी किया गया है और उनमें से इनमें से हमारे वाल्ड के रिचेस्ट परसन अभी कौन है अंसर हो गाहिए हमारा जैफ बेजोस था एंड़ एंड़ शीओ आफ एमेजन ओके जैफ बेजोस इस तरी चेस्ट परसन अफ दे वाल्ड एक अग्रिंग टू पर्लंबर्क बिलियोनर्स इंडेक्स 2021 दिखते हैं जैफ बेजोस को तुम्वस्ट परसन सेकेंड पोजिशन पर है इलन मॉस्क ओके यह स्पेसेक्स के हैड यह जैफ बेजोस अमेजन के हैड एलन मॉक्स स्पेसेक्स के हैड और टैसला कंपैने भी उनका ही है ओके बिल गेट्स माइक्रोप के हैड यह थार्ड पोजिशन पर है और हमारे इंडिया के रिचस्ट परसन मूंके समभाने का कुछ पूजिशन ड्रॉप्ट हो गया है और which movie is the opening movie at 51st IFFI, IFFI का मतलब क्या है पहले बता दीजे, देखिए, IFFI का अंसर हमारा अपरिबेशन है हमारा International Film Festival of India, आंसर हमारा अनादर राउंड, option C is correct here, देखिए, the 51st International Film Festival of India will open on 16th January, it is going to be open on 16th January with the Indian premiere of the movie, पहले कौन से मुवी, शलाय जाएगा यहां पर अनादर राउंड, यह एक ओसकार नोमिनेटेट, नोमिनेटेट एक मुवी धा, और यह 16th January से स्टार्ट होगा, IFFI, यह जो 51st IFFI है, International Film Festival of India, यह खहां पर किया जाएगा, यह इस सल गोवा भी होगा, गोवा पर होगा, ओके, next question, यह सभी important है, facts भी important है, आप सभी को एक इंटर रिलेटेट करके, आप याद कीजिए, note down करते रहे, okay, question number 7, who has delivered 8th landing craft utility shipped to Indian Navy, answer होगा है हमारा, option A, GRSE, okay, Kolkata based GRSE, इसका abbreviation है, देखिए, garden, garden rich ship builders and engineers, garden rich ship builders and engineers, the Kolkata based GRSE, has delivered the landing craft utility, landing craft utility, LCU to the Indian Navy, आप देख सकते हैं, इमेज, देख सकते हैं, यहाँ, okay, next question, देखिए, question number 8 है, हमारा यह, भुता सिंह पस्रावी, he was letter to his field, वो कौन से फेर से रिलेट करते थे, sports, journalism, politics, और अपसंटी medicines, answer होगा, अपसंटी politics, the former union minister and the senior Rajasthan Congress leader, he belongs to the political party Congress, okay, Congress leader, भुता सिंह पस्ट आवे, और भुता सिंह राजिब कांधी के period में, home minister के रूप में भी, काम कर चुके हैं, government of India में, okay, home minister भी थे, उस टाइम पर आप देख सकते हैं, यहाँ, इमेज, उनका भी नीदन हो गया है, politics से रिलेट करते थे, next question, when FAUG highly awarded mobile game will be launched, यह कव लॉंच किया जाएगा, 5th January को, 10th January को, 20th or option D 26th January को, यह answer होगा, यह हमारा Republic Day पर रिलीज होगा, so option D is correct here, okay, highly awarded mobile video game FAUG, all set to launch on India's 71st Republic Day, इस साल जो हमारा Republic Day है, यह 71st, 71st Republic Day है, और यह 26th January को, यह एगाम रिलीस्ट होगा, इसका और यह गेमिंग का प्राइन अमबर्शेटर कौन है, अक्षे कुमार, अक्षे कुमार इस गेमिंग के brand ambassador है, यह एक लादाक बेस्ट, जो चाहिने के साथ कुछ बेस्ट हो आता, उनमें related यह game है, okay, next question, which country's government passes Malala Yusuf's Scholarship Act, Malala Yusuf's Scholarship Act, कौन से government ना भी पास किया है, answer होगा, यह हमारा United States of America, USA ने, the US government has passed Malala Yusuf's Scholarship Act, पर पाकिस्तानी ओमेंड, यह किस पाकिस्तानी ओमेंड के लिए यह scholarship act है, okay, question number 11, last question of our today's session, which state government installs IT devices for water tower, water tower के लिए कौन से state government ना भी IT devices launch किये है, install किये है, answer होगा, यह हमारा बिहार, option C is correct here, देखिये, बिहार, पंचाइती रास department has installed computer-based application to keep a tap on the operation of motorized pomps across बिहार, okay, answer होगा, बिहार, capital क्या है, बिहार का, पतना, सी मिनिस्टर, मिनिस्टर नितिसकुमार, एन फागू, चोहान, इस दा गवर्नर आफ बिहार, okay, I hope you got the facts also now, आपको अगर session अच्छा लगा, तो आप like, share करते रहें, जैसे कि आपको पता है, यह हमारा questions of the day है, और आपको हमारे comment section में answer करना है, और आप यह questions हमारे upcoming session में discuss करेंगे, कौन से i-code के रूप में संजीब एनर्जी को अभी चीप जस्टिस के रूप में newt किया गया है, हमारा second question है, which country is set to join the five eyes intelligence sharing alliance, please try to answer in the comment section, thereby regular practice is done by you, यह questions आपके regular practice के लिए ही दिया जाता है, आप जितने भी comprehensive way में answer कर सकते हैं, आप comment section में answer किजिए, यह आपको सारे competitive exam करेंगे, helpful करेगा, ओके, thank you for watching this session, please like, subscribe and share as much as you can, जो भी friends और students, जो भी first time यह चनल विजिट करने हैं, चनल को subscribe कर लिजे, ऐसे educational content पाने के लिए, thank you, have a great day.